वीडियो में बात करेंगे आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप के होने वाले मैच नंबर सेवन के बारे में। टोटल दो मैच 10 अक्टूबर को खेला जाएगा। पहला मैच आपको साढ़े दस बजे देखने को मिलेगा। ये वही मैदान है धर्मशाला का जहाँ की अफगानिस्तान और बांग्लादेश के बीच में इसी वर्ल्ड कप में मैच हुआ था, जो कि लो स्कोरिंग गेम हुआ था, जहाँ पर पेसर्स और स्पिनर्स दोनों को ही विकेट्स मिले थे। आपको याद होगा पहली इनिंग में साकिब अल हसन ने तीन विकेट लिए थे और तीन विकेट मेहंदी हसन मिराज ने लिए थे। बाकी जितने ही विकेट थे पेसर को मिले थे। सेकंड इनिंग में भी एक रन आउट था, बाकी जो तीन विकेट थे वो पेसर को मिले थे, अलग अलग तीन पेसर को मिले थे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इस पिच पे, धर्मशाला की पिच पे आपको ज़्यादा स्कोर बनते हुए नहीं दिखता है, लेकिन फिर भी इंडिया ने एक मैच में 330 रन यहाँ बनाया हुआ है और विंडीज ने भी इसके जवाब में 271 बनाया था। यानी ऐसा नहीं है कोई टीम अच्छी बैटिंग करेगी तो बड़ा स्कोर भी बनाया जा सकता है। अगर मैं टोटल मैचेस की बात करूँ, यहाँ पे पाँच खेले गए हैं और चार बार बैटिंग सेकंड ने ही विन किया है और एक मैच जो लास्ट हुआ था वो भी बांग्लादेश ने चेस करके विन किया था। तो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम का रिकॉर्ड अच्छा है, because पहले बैटिंग जो टीम करती है उसको कितना टारगेट देना है ये कंफर्म नहीं हो पाता है, कई बार चेस हो जाता है बड़ा टोटल भी। यहाँ आप देखोगे इंडिया का ही हाईएस्ट है जो मैंने अभी आपको दिखाया, और 112 इंडिया का ही लोएस्ट है। 203 यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, ज़्यादा रन नहीं बनते हैं, वो भी 203 तब आपको दिख रहा है जब इंडिया ने 330 बनाया था। अब यहाँ पे आप देखोगे ये वाला मैच आपने देखा ही है वर्ल्ड कप में, एक सौ सत्तावन का टारगेट मिला और 34 ओवर में चेस कर लिया बांग्लादेश ने। तो बांग्लादेश ने तो अच्छे स्ट्राइक रेट से बैटिंग की, रन रेट अच्छा था। यहाँ पे इंडिया 112 पे ऑल आउट हो गई और जिसको श्रीलंका ने केवल 20 ओवर 4 बॉल में चेस कर लिया। यहाँ पे देख सकते हो पेसर्स को मिले सात विकेट और स्पिनर को छः विकेट मिले, वही छः विकेट, तीन विकेट साकिब और तीन मेहंदी हसन मिराज, बाकी जितने विकेट थे पेसर्स के नाम हुए। पेसर्स को ज़्यादातर यहाँ पे विकेट मिलते हैं। हवा चलती है, पहाड़ी इलाका है, कई बार ड्रिजलिंग भी हो जाती है, बूंदाबांदी होती है, और हवा जब चलती है तो पेसर्स को काफ़ी मदद मिलती है स्विंग कराने में। जैसे आपको याद होगा एशिया कप का फाइनल, वो तो कहीं और श्रीलंका में कोलंबो में I think हो रहा था, वहाँ भी यही सिचुएशन थी। वहाँ पहले पिच ड्राई थी, स्पिनर को मदद होती है ड्राई पिच पे, और ख़ास करके श्रीलंका में स्पिनर को मदद होती है। लेकिन वहाँ प्रॉब्लम क्या हुई थी, सिराज को छः विकेट कैसे मिल गया था स्पिनर वाले पिच पे, क्योंकि वहाँ पे ड्राई पिच पे रेन आई, मैच के कुछ देर पहले टॉस के बाद इनफैक्ट रेन आ गई थी और पिच थोड़ी गीली हो गई और वहाँ हवा इतनी तेज़ चल रही थी कि स्विंग बॉलर को, सिराज जैसे बॉलर को वहाँ पे हेल्प मिली और उनको छः विकेट मिल गया। तो वैसी ही सिचुएशन यहाँ भी है, पेसर्स को यहाँ मदद मिलती है और अगर ड्राई पिच रहेगी तो फिर स्पिनर को भी मदद मिलेगी। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया पिच रिपोर्ट क्या है। यहाँ देखो कि लो स्कोरिंग हुआ, इंडिया ने इसको चेस कर लिया, पेसर स्पिनर दोनों को अच्छे विकेट मिले, 330 बनाया, 10 विकेट, यहाँ 16 विकेट टोटल गिरे। पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिले, स्पिनर को भी मिले।
लास्ट पाँच मैच की अगर मैं बात करूँ तो इंग्लैंड तो हार के आ रहा है, न्यूजीलैंड ने नौ विकेट से हराया था, वन साइडेड मैच हो गया था, सेकंड इनिंग में ड्यू फैक्टर हो गया था वहाँ पे, तो आसानी से चेस हो गया था। अब यहाँ पे प्लेइंग एलेवन के पहले हम कुछ प्लेयर के रिकॉर्ड देख लेते हैं। नजमुल हुसैन संतो ने लास्ट मैच में भी अच्छी इनिंग खेली, बहुत अच्छी फॉर्म में है। लास्ट के पाँच मैच में तीन सौ उनतालीस रन बनाया है इन्होंने, बहुत ही अच्छी फॉर्म में, 82 के स्ट्राइक रेट से। साकिब अल हसन ने सात मैच में दो सौ छब्बीस रन बनाया है, पंचानवे का स्ट्राइक रेट है, ये तो कैप्टन की चॉइस है। डेविड मलान सात मैच में चार सौ सोलह रन, बानवे का स्ट्राइक रेट है, बट लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, लेकिन इस मैच को जीतना होगा इंग्लैंड की टीम को। जॉस बटलर ने आठ मैच में तीन सौ तीस रन बनाए हैं, एक सौ चौदह का स्ट्राइक रेट है। लास्ट मैच में भी अच्छी इनिंग खेली थी इन्होंने, लेकिन फिर आउट हो गए तो और बड़ी इनिंग खेलनी चाहिए थी। अगर बड़ा टारगेट होता तो हो सकता है न्यूजीलैंड चेस नहीं कर पाती। सात मैच में पंद्रह विकेट शरीफुल इस्लाम ने लिया है, बहुत ही अंडररेटेड बॉलर है, हमेशा विकेट्स लेते हैं, लेकिन जनता फैंटेसी खेलने वाले इनको लेना नहीं चाहते हैं, लेकिन आपको लेना चाहिए। छः मैच में बारह विकेट लिया तस्कीन अहमद, ये बहुत ओवर रेटेड है, ये अंडर रेटेड है या ओवर रेटेड है। तस्कीन अहमद से ज़्यादा विकेट शरीफुल इस्लाम ले जाते हैं कई बार। तस्कीन अहमद एक मैच में चलेंगे जहाँ के तीन चार पाँच विकेट ले जाएंगे, उसके बाद एक दो विकेट ही लेते हैं ज़्यादातर, लेकिन बहुत शानदार पेसर है तो लेना पड़ता है टीम में। मोइन अली ने सात मैच में दस विकेट लिया है रिसेंट के मैचेज में, और आपको पता है कि सामने वाले टीम में लेफ्ट हैंडर्स हैं, जैसे साकिब अल हसन आपको दिखेंगे, नजमुल हुसैन संतो दिखेंगे, इस तरीके के वहाँ पे लेफ्ट हैंडर्स हैं। आदिल रशीद ने पाँच मैच में नौ विकेट लिया है, शानदार लेग स्पिनर है। अब यहाँ पे इस वेन्यू पे किसका कैसा रिकॉर्ड है, अभी तक मैंने रिसेंट फॉर्म आपको बताई। नजमुल हुसैन संतो उनसठ रन बना के आ रहे हैं, पहला वर्ल्ड कप का मैच खेला, अच्छी इनिंग खेली। मेहंदी हसन मिराज ने उस मैच में संतावन रन बनाए थे, फिफ्टी सेवन, और तीन विकेट भी लिया था, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है, वन डाउन बैटिंग करने आ रहे हैं। जॉय रूट थर्टी वन रन बनाया था, बड़ी इनिंग के लिए जाने जाते हैं, लेकिन अभी बड़ी इनिंग इनसे पेंडिंग है, खेल सकते हैं बड़ी इनिंग। इसके बाद साकिब अल हसन है, तीन विकेट लिया था, बैटिंग इनकी नहीं आ पाई थी। शरीफुल इस्लाम ने दो विकेट लिया था, तो ये सभी अच्छा कर रहे हैं। अब यहाँ पे प्लेयर्स बैटल आप यहाँ पे देख सकते हो। वैसे दोनों टीम के बीच में ज़्यादा मैचेज होते नहीं हैं, एक एक विकेट का ज़्यादा रिकॉर्ड है। बाकी दो विकेट में आप देखोगे यहाँ पे मार्क वुड ने दो बार आउट किया महमूदुल्लाह को तेरह बॉल में, आदिल रशीद ने दो बार आउट किया चौवन बॉल में, आदिल रशीद ने ही मुशफिकुर रहीम को दो बार आउट किया है, कितनी बॉल में, बत्तीस बॉल में। इसके अलावा ये सब देख सकते हो। आगे चलते हैं, वार्म अप मैचेज का रिकॉर्ड हम देख लेते हैं। इसमें आप देख सकते हो बांग्लादेश और इंग्लैंड के बीच में वार्म अप मैच हुआ था, जिसमें बांग्लादेश की तरफ से मैं पहली बात तो देखोगे इंग्लैंड ने चेस किया था, लेकिन इतनी आसानी से चेस नहीं किया था। रन तो अच्छा बनाया था इन्होंने, 24 ओवर में एक सौ संतानवे रन बहुत अच्छा स्कोर हुआ, लेकिन इनका विकेट देखो छः गिर गया था। यही कमी है इंग्लैंड की। एक से एक प्लेयर उनके पास, एक से एक ऑलराउंडर है। नंबर दस तक इनके पास बैट्समैन आते हैं, ग्यारह नंबर के प्लेयर भी बैटिंग कर लेते हैं अच्छी खासी, लेकिन विकेट थ्रो करके जाते हैं ज़्यादातर, टिक करके खेलने वाले कम बैट्समैन हैं इनके पास। मेहंदी हसन मिराज ने उस मैच में भी 74 बनाया था। तंजीद हसन ने 45 बनाया था, जो ओपनिंग करने आते हैं। मुस्तफ़िजुर रहमान इस समय बहुत अच्छी फॉर्म में है, दो विकेट लिया था। हसन महमूद, शरीफुल इस्लाम, तस्कीन अहमद और नसूम अहमद ने एक एक विकेट लिए थे। इसके बाद आगे चलते हैं। मोइन अली ने 56 बनाया था, काफ़ी सरप्राइजिंग है। जॉनी बेयरस्टो ने चौंतीस बनाया, क्योंकि बहुत कम इधर में मोइन अली को अच्छी बैटिंग करते हुए देखा गया है। बॉलिंग से विकेट तो ले रहे हैं। जॉस बटलर ने तीस बनाया था, ट्रॉपले ने तीन विकेट, डेविड विले ने दो विकेट, आदिल रशीद ने दो विकेट और मार्क वुड और सैम कुरान ने एक एक विकेट। जो लास्ट मैच इंग्लैंड की टीम हारी है न्यूजीलैंड से, उसमें बहुत ही कमी देखने को मिली, मिली ट्रॉपले की। अगर वहाँ पे लेफ्ट आर्म पेसर कोई होते, ट्रॉपले होते, तो कहानी कुछ और भी हो सकती थी। एक और प्रैक्टिस मैच देख लेते हैं, बांग्लादेश और श्रीलंका का हुआ था। यहाँ बांग्लादेश ने श्रीलंका को हरा दिया था। जहाँ आप देखोगे तंजीद हसन का फिर से नाम आया 84, मेहंदी हसन मिराज का फिर से नाम आया 67 रन एक विकेट। लिट्टन दास का भी नाम आया जो कि पहले मैच में फ्लॉप रहे थे, 61 बनाया। मुशफिकुर रहीम ने 35, मेहंदी हसन, ये मेहंदी हसन मिराज अलग है, मेहंदी हसन अलग है, तो इन्होंने तीन विकेट लिया। बाकी साकिब इस्लाम और नसूम ने एक एक विकेट लिया। आगे चलते हैं, अब हेड टू हेड मैच का रिकॉर्ड देखते हैं। अभी मैंने वार्म अप मैच के रिकॉर्ड आपको दिखाया। अब हेड टू हेड जब इन दोनों टीम के बीच में मैचेज होते हैं तो उस समय कौन सा प्लेयर अच्छा करता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बांग्लादेश ने 246 बनाया और इंग्लैंड को मात्र 196 पे ऑल आउट कर दिया। यानी इंग्लैंड की टीम स्ट्रगल करती है कई बार बांग्लादेश के बॉलर्स के अगेंस्ट में। नजमुल हुसैन संतो जिनको हम लेने वाले हैं, ऊपर ही हमने डिसाइड कर लिया था, यहाँ भी हाफ सेंचुरी है। मुशफिकुर रहीम का सत्तर रन है, जो कि इधर में उतने कंसिस्टेंट नहीं है, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छे हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो। साकिब अल हसन कैप्टन की number one choice, 75 run four wickets. Mehidy Hasan Miraz और मुस्तफिजुर ने एक एक विकेट लिया। बटलर ने 26 रन, सैम कुरान ने 23 रन दो विकेट। बाकी यहाँ पे 34 रन एक विकेट वोक्स का है और दो विकेट आदिल रशीद का है। तो ये सभी नाम आपको ध्यान रखना है। दो तीन मैच और मैं आपको दिखा देता हूँ हेड टू हेड का, तो और कहानी क्लियर हो जाएगी। यहाँ इंग्लैंड ने 326 बनाया और बांग्लादेश को एक सौ चौरानवे पे ऑल आउट कर दिया। तो यहाँ पे काफ़ी सिमिलर लग रहा है कि इंग्लैंड को एक सौ छियानवे पे किया, यहाँ पे एक सौ चौरानवे बांग्लादेश को कर दिया, लेकिन इनके ऊपर प्रेशर ज़्यादा था बांग्लादेश पे, इंग्लैंड को चेस कर लेना चाहिए था। 76 बनाया जॉस बटलर ने। फिर इसके बाद मोइन अली ने बैटिंग से अच्छा किया, 42 रन 1 विकेट। सैम कुरान का फिर से नाम आया, यहाँ भी आया था, यहाँ भी आया, 33 रन 4 विकेट। और आदिल रशीद का फिर से नाम आया, कुछ कॉमन नाम है, हेड टू हेड में ध्यान रखना है, 4 विकेट लिया। साकिब अल हसन का फिर से नाम आया, अंठावन रन 1 विकेट। महमूदुल्लाह का यहाँ एक नया नाम आया, महमूदुल्लाह इधर में कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं। तस्कीन अहमद ने 21 रन और 3 विकेट्स लिया, ऊपर नाम नहीं आया था। मेहंदी हसन मिराज ने यहाँ पे 2 विकेट लिया, यहाँ पे 1 विकेट लिया था। यहाँ चलते हैं, 209 बनाया, यहाँ पे इंग्लैंड ने चेस कर लिया। लेकिन इंग्लैंड के साथ प्रॉब्लम वाली बात यह है कि इनके विकेट्स बहुत गिरते हैं। आप चाहे विमेंस टीम देख लो इंग्लैंड की, वो भी आसानी से चेस नहीं करती है, मेंस भी देख लो, ये भी आसानी से चेस नहीं करते हैं। नजमुल हुसैन संतो ने यहाँ भी अच्छा किया, महमूदुल्लाह का यहाँ भी नाम आया, ऊपर भी नाम आया था। मेहंदी हसन, ये दूसरे मेहंदी हसन है, 2 विकेट लिया। साकिब और तस्कीन ने एक एक विकेट लिया। डेविड मलान ने सेंचुरी मारी थी, तो इस मैच में फॉर्म में फिर से आ सकते हैं, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे। मोइन अली ने अच्छा किया, ठीक किया। आदिल रशीद का फिर से नाम आया, तीनों मैच में आदिल रशीद का नाम आया, 2 विकेट। और मार्क वुड का यहाँ पे नाम आया, 2 विकेट। यहाँ देख सकते हो इंग्लैंड ने 386 जैसा बड़ा स्कोर खड़ा किया, जिसके जवाब में बांग्लादेश 280 पे ऑल आउट हो गई। ख़राब स्कोर नहीं है, 280 बहुत बड़ा स्कोर है। बटलर ने 64 बनाया इस मैच में, क्रिस वोक्स ने 18 बनाया, मार्क वुड ने 2 विकेट और आदिल रशीद ने 1 विकेट लिए। तो बटलर ने भी अच्छा किया है। साकिब अल हसन का फिर से नाम आया, सेंचुरी लगाई यहाँ पे, 44 रन बनाया मुशफिकुर रहीम ने। महमूदुल्लाह का फिर से नाम आया, नाम आ रहा है महमूदुल्लाह का, लेकिन 30 के आसपास ही रन उनका दिख रहा है। 2 विकेट मेहंदी हसन का और 1 विकेट मुस्तफ़िजुर रहमान का। अब यहाँ तक मैंने आपको पिच रिपोर्ट बता दी, मैंने आपको रिसेंट फॉर्म प्लेयर की बता दी, हेड टू हेड मैचेज में दोनों टीम के कौन से प्लेयर परफॉर्म करते हैं वो बता दिया मैंने, वर्ल्ड कप के पहले जो वार्म अप मैचेज हुए वो भी मैंने आपको दिखा दिया। अब बारी है यहाँ पे डायरेक्टली प्लेइंग 11 की। तो प्लेइंग 11 अगर हम ना भी देखें तो भी हमने बहुत कुछ ऊपर देख लिया है। लगभग 11 प्लेयर हमारे डिसाइड हो चुके हैं किसको लेना है, लेकिन फिर भी एक बार गो थ्रू कर लेते हैं। यहाँ देखो कि अच्छी फॉर्म से आ रहे हैं, 3 बड़ी इनिंग खेली है, लास्ट मैच में 14 पे आउट हो गए थे। बेयरस्टो ने छक्के से शुरुआत की थी, बड़े प्लेयर हैं और आपको पता है कितनी बड़ी बड़ी इनिंग खेलते हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो। अगर पहले बैटिंग आती है इंग्लैंड की तो उस केस में ये ज़्यादा अच्छा करते हैं पहली बैटिंग में। जॉय रूट है, आप इनको बिल्कुल अपनी टीम में ले सकते हो, अच्छे प्लेयर हैं। बेन स्टोक्स खेले नहीं थे लास्ट मैच, इस मैच में खेल सकते हैं, बड़े प्लेयर हैं, देख सकते हो 182 मार के आ रहे हैं। मोइन अली 10 ओवर करा रहे हैं, हेड टू हेड में कई जगह इनका नाम आया है, बैटिंग के लिए भी और बॉलिंग के लिए भी, और वार्म अप मैच में भी अच्छा किया है, बिल्कुल ले सकते हो। बटलर की बैटिंग थोड़ी नीचे आती है, अगर आपको लगता है कि इतना स्ट्रॉन्ग इनका टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा तभी बटलर को आप लेना अपनी टीम में। वैसे ये विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे, पहले बैटिंग आने पे ही लेना, सेकंड इनिंग में मत लेना। लिविंगस्टन बॉलिंग करा रहे हैं, ऑफ स्पिन कराते हैं लेफ्ट हैंडर को और लेग स्पिन कराते हैं राइट हैंडर को, तो ट्राई कर सकते हो, बट ये हिट एंड मिस वाले प्लेयर है। सैम कुरान ने हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा किया, आपने देखा ऊपर, तो ये अच्छा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो क्रिस वोक्स हैं, कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ तीन विकेट लिया है, ज़्यादातर फ्लॉप ही जाते हैं। हेड टू हेड में एक जगह नाम आया था। आदिल रशीद इस पिच पे अच्छा कर सकते हैं, स्पिनर्स को मदद करती है यहाँ पे pitch, and head to head में कई जगह नाम आया है। मार्क वुड भी विकेट टेकिंग बॉलर हैं, रिच टॉपले खेलते हैं, खेलना चाहिए, तो ये इंपॉर्टेंट होंगे। बाकी यहाँ पे कुछ और प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो प्रैक्टिस मैच में तंजीद हसन का दो जगह नाम आया, एक बार एटी समथिंग था और एक बार और अच्छा किया था इन्होंने, बट इंग्लैंड के आगे हो सकता है ये फ्लॉप हो जाए। बड़ी टीम है इंग्लैंड, भले ही एक मैच हार गई है। लिट्टन दास उतने कंसिस्टेंट नहीं, एक बस अच्छी इनिंग यहाँ फिफ्टी थ्री दिख रही है, बाकी सभी में ख़राब स्कोर है। मेहंदी हसन मिराज इंपॉर्टेंट है, तीन विकेट संतावन रन। नजमुल हुसैन संतो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेना ही लेना है। साकिब अल हसन कैप्टन की चॉइस है। मुशफिकुर रहीम का कई जगह हेड टू हेड में नाम आया है, पहले बैटिंग आने पर ले सकते हो। वैसे दोनों इनिंग में इनकी बैटिंग आने वाली है, चाहे पहले बैटिंग हो चाहे सेकंड। टी हृदय रिसेंटली बहुत अच्छी फॉर्म में है, चाहो तो ले सकते हो, फिलहाल हम इनको नहीं लेंगे। महमूदुल्लाह का नाम आया है, तीस रन अट्ठाईस रन ऐसे आया है, फिलहाल इनको भी ट्राई नहीं करेंगे। एक ओवर कराया था, बॉलिंग कराते हैं पार्ट टाइम कई बार। तस्कीन अहमद विकेट टेकिंग बॉलर है, इनको ट्राई कर सकते हो। शरीफुल इस्लाम भी विकेट टेकिंग है और मुस्तफ़िजुर भी विकेट टेकिंग है। इन तीन में से आपको दो को लेना है अपनी टीम में। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, ये वाले मेहंदी हसन अलग हैं, ये इनका भी नाम आया है हेड टू हेड में। बाकी यहाँ पे नसूम अहमद अच्छे हो सकते हैं। अब यहाँ बात करते हैं dream11 team की। धर्मशाला की पिच पे ज़्यादातर रन ज़्यादा नहीं बनते हैं, बहुत ही कम स्कोर बनते हैं। एक बार इंडिया ने 330 भी बनाया हुआ है, उसको भी हमको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। आप एक बार टॉस के पहले पिच रिपोर्ट देखना, आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फ़िलहाल मेरे को जहाँ तक लगता है बैट्समैन को वो स्ट्रगल करना पड़ेगा बैटिंग करने के लिए, इसलिए मैंने टॉप ऑर्डर से बेस्टो को हटा दिया है, ठीक है। और बटलर विकेट कीपिंग से ही पॉइंट देंगे और बटलर संभल के खेलते हैं, तो इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। बाकी यहाँ पे ऑप्शंस जो बाकी हैं, लिट्टन दास, मुशफिकुर रहीम, मैंने आपको बता दिया, चाहो तो ले सकते हो। जॉय रूट संभल के खेलने वाले प्लेयर है, टिक के खेलते हैं। डेविड मलान भी बड़ी इनिंग खेलते हैं, टिक के खेलते हैं, आ, सिंगल डबल पे यकीन रखते हैं। और नजमुल हुसैन संतो बहुत अच्छी फॉर्म में। तो ये तीन प्लेयर मैंने लिए हैं। अगर हैरी ब्रुक खेलते हैं तो ये भी बहुत टिक करके खेलते हैं, अच्छी इनिंग खेल सकते हैं।
फिलहाल के लिए साकिब अल हसन, मेहंदी हसन मिराज और सैम कुरान को मैंने लिया है। मोइन अली को मैंने नहीं लिया है क्योंकि बैटिंग से कम उम्मीद है कि इस पिच पे कुछ कर पाएंगे। बॉलिंग का जहां तक सवाल है तो कितने ओवर मिलेगा ये कंफर्म नहीं है। लास्ट मैच में लगभग दस ओवर किया था, कर सकते हैं। लिविंग स्टोन का ही वही हाल है, काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, तीन चार ओवर करा सकते हैं। अगर उन तीन चार ओवर में उनको विकेट मिल गया तो फिर उनको और ओवर मिल सकता है, बट यहाँ पे तो हम प्रिडिक्शन के बेस पे ही सारे काम कर सकते हैं। मार्क वुड और आदिल रशीद, ये दोनों के बारे में मैंने आपको बताया, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। मैंने लिया, अभी दो प्लेयर लेने बाकी हैं, जो कि मैंने आपको बताया बांग्लादेश के तीन में से दो बॉलर आपको लेने हैं, एक मुस्तफ़िजुर रहमान, एक तस्कीन अहमद, एक शरीफुल इस्लाम। ये तीन में से दो लेना है। मैं जहाँ तक अपनी बात करूँ तो मैं मुस्तफ़िजुर रहमान को लूँगा, एक मेरी चॉइस है, शरीफुल इस्लाम को लूँगा। तस्कीन अहमद को मैं नहीं ले रहा हूँ, वैसे विकेट लेते हैं, लेकिन इनका ज़्यादातर ओवर पावर प्ले में और स्टार्टिंग में ख़त्म हो जाता है। डेथ ओवर में ज़्यादातर आप देखोगे शरीफुल इस्लाम करते हैं, तस्कीन भी करते हैं, लेकिन बीच बीच में उनको बॉलिंग दे करके ज़्यादातर ओवर ख़त्म कर दिया जाता है। तो आप चाहो तो शरीफुल की जगह पे तस्कीन को ले सकते हो। तो इस तरीके की टीम बन के तैयार हुई है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। कैप्टन आपको साकिब को बनाना है, वाइस कैप्टन मेहंदी हसन मिराज को बनाना है, भले ही इंग्लैंड की टीम के जीतने के ज़्यादा चांसेज हैं, क्योंकि ये दोनों ही बॉलर बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी करेंगे, तो दोनों आपको ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। तो फैंटेसी के हिसाब से हमको सोचना होता है, हम यहाँ बैटिंग नहीं कर रहे हैं कि कौन सी टीम जीतेगी इस पर हमको फैसला लेना है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको टैक टैक्टिक्स यूज करनी होती है। अब यहाँ पे पेड मेंबरशिप की बात की जाए, हमारा एकमात्र व्हाट्सएप नंबर है nine one four zero two double three four seven four है, हमारा एकमात्र नंबर है। यहाँ पे आप पेड मेंबरशिप के लिए कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है। आप पहली बार अगर इंक्वायरी करने आओगे तो आपको शौक भी लग सकता है कि आपको लगता होगा कि बहुत ज़्यादा प्राइस है, लेकिन प्राइस ज़्यादा है बिकॉज हम लोग न्यूज़ के बेसिस पे काम करते हैं, हम लोग कंसिस्टेंसी के साथ विनिंग करते हैं। हम आपको हर मैच के पहले बताएंगे किस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से लीग ज्वाइन करना है, आपके बजट के अकॉर्डिंग। सबका बजट अलग-अलग होता है। अगर केवल मैं ये बता दूं कि ये जैकपॉट मैच है, हाई इन्वेस्टमेंट मैच है, तो आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि इन्वेस्टमेंट करना कितना है। तो हर कुछ आपको बताया जाता है, grand league, small league, mini grand league, सब कुछ टीम दी जाती है। मेंबरशिप के लिए आप जितना पेमेंट करते हो, करते हो वो दो तीन मैच में आपका उससे ज़्यादा प्रॉफिट भी हो जाता है। तो अगर आप मेंबरशिप लेना चाहते हो तो कांटेक्ट करो, अदरवाइज वीडियो तो मैं आपके लिए बना ही रहा हूँ, वीडियो देख करके आप टीम बनाओ। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त Ankur is signing out, bye bye.